दोस्तों आज हम करने वाले हैं battery charging test, वो भी इन पांच फ़ोनों की जो हैं Note five Pro, Realme U one, OnePlus seven Pro, OnePlus six, Vivo V fifteen Pro. तो चलिए करते हैं शुरू और देखते हैं कौन सा फ़ोन जीतता है battery charging test में। तो चलिए पाँच मिनट हो चुके हैं चार्जिंग होते हुए और हम देखते हैं result. Note five Pro four percent इसकी चार्जिंग फोर परसेंट है और realme u one का फाइव परसेंट, सेवन प्रो और oneplus six दोनों बराबर दिख रहे हैं इलेवन परसेंट पे और सिक्स परसेंट है V fifteen Pro की। फिफ्टीन मिनट्स चार्जिंग होने के बाद हम देख सकते हैं कि oneplus six जो है वो लीड कर रहा है। थर्टी मिनट्स हो चुके हैं और हम देख रहे हैं कि oneplus six जो है वो फिफ्टी एट परसेंट उसकी चार्जिंग हो चुकी है, वो लीड कर रहा है अभी भी।
दोस्तों जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं कि यहाँ पे oneplus six जो है सारे ही फ़ोनों में लीड कर रहा है। आपको मैं एक बात बता दूं कि oneplus six जो है थर्टी फोर एम एच की thirty four hundred M H की बैटरी के साथ आता है, जबकि oneplus seven pro जो है फोर थाउजेंड एम एच की बैटरी के साथ आता है। डिफरेंस बहुत कम है, बट तब भी oneplus six जो है बहुत ज़्यादा लीड कर रहा है। आप जैसे कि देख सकते हैं कि forty five percent forty five minutes निकलने के बाद भी हमारा जो oneplus six है वो सेवेंटी नाइन परसेंट है, OnePlus seven Pro seventy three percent, जबकि हम लोग बात करें vivo V fifteen Pro जो कि सिर्फ फिफ्टी फोर परसेंट है, जो कि डुअल चार्जिंग इंजन के साथ आता है, तब भी वो काफ़ी पीछे लैग कर रहा है।
दोस्तों I hope आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लग रही होगी और प्लीज़ अगर अच्छी लग रही है तो इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, इसमें हमारी बहुत सारी मेहनत लगी है।
दोस्तों एक घंटा निकल चुका है और आप जैसे कि देख पा रहे हैं कि हमारे जो रिजल्ट्स हैं वो कुछ ऐसे हैं कि OnePlus six ninety one percent हो गया है, OnePlus seven pro eighty nine percent, Vivo V fifteen pro seventy one percent और बाकी जो realme u one है और Note five Pro है वो अभी भी सिक्सटी और फिफ्टी नाइन परसेंट पे ही अटके हुए हैं। आपको मैं एक और बात बता दूँ कि सारे ही फ़ोन में four thousand M H battery है, जस्ट आपका एक oneplus six में आपकी बैटरी कम है और आपके vivo v fifteen pro के अंदर thirty seven hundred M H battery है। तो सबसे कम जो है वो oneplus six के अंदर है और सबसे ज़्यादा जो है वो four thousand M H battery जो कि आपके तीन फ़ोनों में है।
दोस्तों आपको क्या लगता है कौन सा फ़ोन जीतेगा? आप हमें कमेंट्स में बताइए।
तो दोस्तों एक घंटे पंद्रह मिनट निकल चुके हैं। आप देख सकते हैं oneplus six की बैटरी लगभग फुल होने वाली है। oneplus seven pro ने भी काफ़ी अच्छा चेज़ किया और नाइन्टी सिक्स परसेंट पे आ चुका है। oneplus six और सेवन Pro लगभग अब बराबर हो चुके हैं। और आपको बता दूं Note five Pro और realme u one भी ऑलमोस्ट इक्विवेलेंटली ही चल रहे हैं, but Vivo V fifteen Pro जो है अगर मैं कंपेयर करूं oneplus seven Pro और oneplus six से वो काफ़ी पीछे चल रहा है। दोस्तों एक घंटा पच्चीस मिनट निकल चुके हैं और आप जैसे कि देख सकते हैं oneplus six की बैटरी हंड्रेड परसेंट हो चुकी है। इसमें कोई खुशी की बात नहीं है कि oneplus six की बैटरी जल्दी कंप्लीट हो गई है, जल्दी चार्ज हो गई है, because oneplus six की जो बैटरी है वो सबसे छोटी है इन पांचों फ़ोनों में ही। और मैं आपको एक और बात बता दूं, OnePlus seven Pro OnePlus six में अगर मैं कंपैरिजन करूं, oneplus seven pro जो आता है वो warp charger के साथ आता है, जब जबकि आपका oneplus six आता है डैश चार्जर के साथ। तो डैश चार्जर warp charger में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है, because वो four thousand M H battery उसने ऑलमोस्ट कंप्लीट कर दी है, जबकि आपकी oneplus six की अभी अभी कंप्लीट हुई है। एंड दोस्तों जस्ट आफ्टर थ्री मिनट्स वो oneplus seven pro की बैटरी भी आपकी हंड्रेड परसेंट हो गई है। तो अब आपके दोनों OnePlus के फ़ोन जो हैं चार्ज हो गए हैं। Vivo अभी भी लैक कर रहा है, नाइन्टी वन परसेंट पे है, realme u one भी एटी टू परसेंट पे है और Note five Pro तो आप पूछिए ही मत।
दोस्तों डेढ़ घंटे हो गए हैं, डेढ़ घंटे में भी हमारी बैटरी अभी तक सारी फुल नहीं हुई है। अभी तक भी वीवो की जो बैटरी है चौरानवे परसेंट दिखा रही है और जबकि आपकी Note five Pro और Realme U one eighty one percent और छियासी परसेंट पे पहुंचे हैं। तो दोस्तों दो घंटे हो चुके हैं। आप जैसे कि देख सकते हैं vivo V fifteen Pro भी हमारा हंड्रेड परसेंट हो गया है चार्ज, तो इसको भी हम लोग पलट के रख देते हैं। अब आप देख सकते हैं जो लास्ट के जो दो फ़ोन बचे हैं वो Realme U one और Note five Pro है। Note five Pro बहुत ही पुराना फ़ोन है तो चलता है उसका कि वो चार्जिंग इतना स्लो कर रहा है। Realme U one जबकि अभी लेटेस्ट फ़ोन ही रहा है, पाँच छः महीने ही हुए हैं उसको आए हुए, तब भी उसके छियानवे परसेंट हुआ है अभी। मैं इसको थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ और देखते हैं कि दो घंटे पंद्रह मिनट बाद कितना चार्जिंग पे पहुँचेगा। दोस्तों सवा दो घंटे के अंदर भी हमारा Realme U one full charge नहीं हुआ है, अभी भी निन्यानवे परसेंट पे है। हाँ, हो सकता है दो तीन मिनट के अंदर हो जाए, बट अभी भी निन्यानवे परसेंट में है। आप समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा टाइम लगेगा आपको Realme U one को चार्ज करने में। बट आपको एक और बात याद रखनी चाहिए कि Realme U one का जो प्राइस है वो इन सारे ही फ़ोनों में सबसे कम था और इतने अच्छे फीचर्स उसने दिए हैं तो इतना तो चलता है। तो दोस्तों दो घंटे बीस मिनट बाद हमारा Realme U one भी फुली चार्ज हो चुका है। अब आपका सिर्फ और सिर्फ बचा है कुछ तो Note five Pro बचा है, जो कि उम्मीद करता हूँ मैं अगले पंद्रह मिनट के अंदर चार्ज हो जाना चाहिए।
तो दोस्तों दो घंटे बत्तीस मिनट बाद आपके सारे फ़ोन चार्ज हो चुके हैं, जिसमें से OnePlus six जो है इसमें फर्स्ट आया, seven pro second, Vivo V fifteen pro third, Realme U one आपका फोर्थ और Note five Pro fifth.
उम्मीद है कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।